नमस्कार, HamariRai में आपका स्वागत है। गुजरात और हिमाचल इन दोनों विधानसभा चुनावों में भाजपा ने बहुमत के साथ जीत दर्ज की है। हिमाचल में तो पहले से अनुमान था कि एंटी इनकम्बेंसी का फैक्टर काम करेगा, वहां भाजपा और कांग्रेस बारी-बारी से सरकार बनाते रहे हैं। इस बार भी वही हुआ। भाजपा यहां पहले से जीत को लेकर निश्चिंत थी, जबकि कांग्रेस ने शायद भांप लिया था कि वीरभद्र सिंह के नेतृत्व पर अब की बार जनता शायद भरोसा न दिखाए। हालांकि बीजेपी के सीएम पद के उम्मीदवार प्रेम कुमार धूमल भी अपनी सीट वहां बचा नहीं पाए हैं, लेकिन उनकी पार्टी को जीत जरूर नसीब हुई है। वहां चुनाव प्रचार में भी कांग्रेस की ओर से कोई खास जोर नहीं दिया गया था, जबकि भाजपा ने प्रधानमंत्री के साथ समूची ताकत को लगा दिया था। अब गुजरात चुनाव की बात करें तो यहाँ सत्ता की लड़ाई भाजपा और कांग्रेस की न होकर नरेंद्र मोदी और Rahul Gandhi की बना दी गई थी, जिसमें नरेंद्र मोदी की जीत तो जरूर हुई है, लेकिन Rahul Gandhi भी हारे नहीं हैं। बहुमत जरूर भाजपा के साथ है, लेकिन कांग्रेस की सीटों और वोट प्रतिशत में बढ़ोतरी का होना यह बताता है कि टक्कर कांटे की थी। जिन Rahul Gandhi को भाजपा कुछ समय पहले तक अपने पैरों पर खड़ा नेता तक नहीं मानती थी और हर वक्त उनका मखौल उड़ाती थी, उन्हीं के नेतृत्व में कांग्रेस ने कड़ा मुकाबला किया और प्रधानमंत्री से लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष और तमाम केंद्रीय मंत्रियों को मजबूर कर दिया कि वे उनके उठाए मुद्दों के इर्द-गिर्द झूलते रहें। गुजरात में पिछले 22 सालों से भाजपा का राज है। बावजूद इसके 2017 की लड़ाई में भाजपा के कदम लड़खड़ा गए थे, जिसे किसी तरह नरेंद्र मोदी ने संभाला। गुजरात जीत का पहला कारण तो यही नजर आता है कि इस बार भी हिंदुत्व का मुद्दा भाजपा के काम आया। गुजरात लंबे समय से हिंदुत्व की राजनीति का गढ़ रहा है, जो आडवाणी जी की रथ यात्रा में और फिर नरेंद्र मोदी के मुख्यमंत्रित्व काल में तो चरम पर ही पहुंच गया। याद करें 2002 में गुजरात में भयंकर सांप्रदायिक ध्रुवीकरण हो चुका था, तब मुख्य चुनाव आयुक्त जे एम लिंगदोह के लिए नरेंद्र मोदी ने जेम्स माइकल लिंगदोह का प्रयोग किया था, सिर्फ इसलिए कि उनके ईसाई धर्म को उजागर किया जाए। 10 साल बाद 2012 में उन्होंने अहमद पटेल के लिए इसी तरह अहमद मियां पटेल का प्रयोग किया था, जो इस बार भी उन्होंने किया, ताकि जनता यह जनता के अंदर यह बात बैठ जाए कि कांग्रेस एक मुस्लिम को मुख्यमंत्री उम्मीदवार बना रही है। इस बार भी वे पाकिस्तान को बीच में लाए और भाजपा ने Rahul Gandhi के गैर हिंदू होने की बात फैलाई। गुजरात जीत का दूसरा कारण है नरेंद्र मोदी द्वारा इसे प्रतिष्ठा का सवाल बना लेना और जीतने के लिए जायज नाजायज हर पैंतरे को आजमाना। तीसरा कारण है इसे गुजरातियों की अस्मिता से जोड़ना। मतदाताओं के बीच इस धारणा को बल दिया गया कि अगर भाजपा हारती है तो यह प्रधानमंत्री की हार होगी, जो गुजरात से ही है।
भाजपा की जीत का चौथा कारण मणिशंकर अय्यर ने उपलब्ध कराया। 2014 में चाय वाले बयान के बाद भी वे जुबान संभालकर बोलना नहीं सीख पाए हैं और इस बार उन्होंने नरेंद्र मोदी के लिए नीच शब्द का इस्तेमाल किया, जिस पर सहानुभूति लाभ लेने में मोदी जी ने देरी नहीं की। इसी तरह योगेंद्र यादव का दावा भी कांग्रेस के लिए मीठी छुरी साबित हुआ। पहले चरण के मतदान के बाद उन्होंने कांग्रेस को भारी बहुमत मिलने का आकलन किया था, जिससे दूसरे चरण से पहले भाजपाइयों को संभलने का मौका मिल गया। ये भी अजीब है कि एग्जिट पोल आते ही योगेंद्र यादव के बोल भी बदल गए और वे भाजपा की जीत की भविष्यवाणी से सहमत हो गए। अगर उन्हें कांग्रेस की जीत का भरोसा था तो इतनी जल्दी वे पलट क्यों गए, यह समझ से परे है। एग्जिट पोल के मुताबिक भाजपा जीत तो गई है, लेकिन उस तरह से नहीं जैसा अनुमान लगाया गया था। याद कीजिए, 150 प्लस का नारा दिया गया था। एक बार फिर साबित हुआ है कि एग्जिट पोल जैसे खेल टीवी चैनलों और शेयर बाजार के सटोरियों के लिए मुफीद है। आखिरी बात, इन चुनावों में निर्वाचन आयोग की भूमिका पर भी सवाल उठते हैं। मतदान के पहले Rahul Gandhi को नोटिस जारी करना और नतीजों से पहले खुद ही वापस ले लेना, ये समझ से परे है। मोदी जी नियमों की सरेआम धज्जियां उड़ाते रहें और आप केवल विचार करते रह जाएं कि करना क्या है। आयोग की एक संवैधानिक जिम्मेदारी है जिस पर लोकतंत्र की उम्मीदें भी टिकी हैं। अगर उसकी निष्पक्षता पर सवाल उठेंगे तो चुनाव कितने विश्वसनीय रह जाएंगे, ये सोचने वाली बात है। तो आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए DB Live. नमस्कार।